हेलो एव्रिवर्ण वेल्कम तु माई यूटूब चैनल सो गाइस आज की वीडियो में मैं आपसे पिक साश्या करने वाली हूँ हीना खान इंस्पाइड मेकप लूप गाइस मैं हीना खान जैसे लग तो नहीं सकती बठा उनके जैसा मेकप ज़रूर कर सकती हूँ जैस विदावरानी फ़र्दाटी ले लेट चैट सबसे पहले मैं हाँ पिश करेहीं हूँ ये गुडवाइज का रोज ग्लोज़ टोनर जैस ये बहुत हच्छा टोनर है इस्से आपको बश्यक करने के बाद अपने चेहरे पे अच्छे से स्प्डे करना है इसके बाद इसके dry होने का इंतजार करना है इसके बाद नहीं आपे ले रह हूँ यह लग्मी पीच मिल का Moshu Raizer यह मेरा फेवरी मोस्च राइजर है विकॉज यह आपके स्किन को बहुत अच्छे से Moshu Raizer करता है आप शबी स्किन टाइपस के लिए suitable है तो आप चाहे किसी भी skin type के हो, यह आप पे अच्छे से जाएगा, इसके बाद में आपे ले रही हूँ, यह लाकमी 925 का CC cream in the shade bronze, यह वाला जो shade है वो मेरे skin tone से लगभख लगभख मैच करता है, मतलब हलका सा यह dark है बट इट्स okay, यह मेरे skin tone से एकदम मैच करता है, इससे में आपने चेहरे पे अच्छे से डॉटर फोर में अपलाई करने के पाद, आपने इस ब्लेंड के हैजसे इसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, जैसा कि आप सभी देख सकते हो, CC cream और BB cream में बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि क्या डिफरेंस है, CC cream आप नर्म डेंस में अपलाई कर सकते हो, बी-बी क्रीम भी आप नर्मल डेंस में अपलाई कर सकते हो, बट CC cream का BB cream से जादा कवरेज होता है, इसके बाद मेरा पे ले रहे हूँ हूँ, यह स्प्यूटी का लिक्विड कंसीलर, यह मेरा जो शेड है इसमें वह है लाइट मोयन, यह जो ब्लेंडर के हत्स सचे से ब्लेंडि कर रही हूँ, इसके बाद में आप ले रहे हूँ एंगे ब्लू हेवें का get bright compact powder, यह वारा चो compact powder है इसमे आपको coverage भी मिलता है, इसका मतलब अगर आपने कोई light coverage वाला foundation भी अपलाई कह रही है तो अगर उसके उपर आप इसे अपलाई क हमेशा की तरह मैं कोई भी आईबरो प्रोडक्ट यूज नहीं कर रही हूं आज भी बिकोज मुझे नहीं लगता कोई की कोई जरूरत होती है मेरे आइब्रो इसके बाद में हपे ले रही हूं यह हिलारी जोड़ा का आई शाडव पैले इस वाले आईशाडव पैले आपको बहुत हैं भी ब्यूटीफुल न्यूट्रा शेडे किपल और वा कर sih में59 पर ніकाला उपफ से मुखनेख में हैं हमें बहुत हल्की हाथों से ही से करना है एक एक उति जारील लग ऌने कर शेड्च़ पर ऐस दर किउट कर दहाया है लेकिन था थोगा सा मैंने देखा है एंड इसके बाद मैं इसे कि में इनर कोर्नर से थोड़ा आगे तक लिड के इनर को निपने को थोड़ा साब देख dulu जहां पर मैं अप्लाई करे रही हूं एक जट ब्लाक इन कलर है और इसमें सिर्फ ब्लाक ही शेड आता है ये बहुत ही अच्छा आइलाइनर और मुझे बहुत अच्छा लगता है इसका अप्लिकेटर भी मुझे बहुत अपसंद है इसके बाद मैं आपे ले रही हूँ ये मेबलीन दी कॉलरसल काजल अपने सिर्फ इसके पहुत पहुत अप्लाई किया है इसके बाद मैं आपे ले रही हूँ मेबलीन दी हाईपर कॉलल मस्केरा ये मेरा फेवरीट मस्केरा है ये आपके आई लेशेस को फोड़ा सा कलंपी बना देता है यह वाटरप्रूफ है तो इतना सारे वाटरप्रूफ में तो मतलब मस्करे में होता है यह आपके लैशेस को बहुत अच्छे से करल करता है और बहुत अच्छी वॉलिम पी दे रहता है इसके बाद मैं आपे यूज कर रही हूँ यह Blue Heaven का Shimmer Matte Blush मेरा शेड मुझे याद नहीं है Sorry and इसे मैं अपने चीक्स अप्लाइ करें हूँ हीना कान ने बहुत ही minimal makeup किया हूँ था ऐसा लगता है बट ऐसा नहीं होता उन्होंने भी makeup किया हूँ था बहुत and blush उन्होंने बहुत light लगाया था बट मेरा थोड़ा सा dark है so sorry आप light अप्लाइ कर सकते हूँ इसके बाद मैं शिम्डी शेड को यूज कर रही हूँ as a highlighter उन्होंने बहुत कमी highlighter अप्लाइ किया था इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ Himalaya का lip balm इसे मैं अपने लिप्स पर अच्छे सा अप्लाइ कर रही हूँ इसके बाद हम लोग एक matte lipstick अप्लाइ करने वाले है so guys यहाँ पर मैं यूज करी हूँ यह एडियस मैक में lipstick इसका shade है skin case and उन्होंने ऐसी lipstick अप्लाइ की थी जो लगी नहीं रहा था कि वो lipstick है I don't know उन्होंने अप्लाइ किया भी था या नहीं but मुझे यह वाला shade बहुत हद तक matching लगा उनके lip shade से तो मैंने इसे ही apply किया है and मैंने इसे भी बहुत थोड़ा थोड़ा अप्लाइ किया because जैसकि मैंने बताया कि उन्होंने ऐसा lipstick shade अलगाया हुआ था कि वो लग रहा था कि उनका वो natural lip color है so इसलिए मैंने भी इसे apply कर लिया है इसके बाद मैं यह आपर वेर कर रही हूँ यह जुमका उन्हीं से matching करता हुआ and yes यह बहुत हद तक matching कर रहा था यह वाला जुमका and guys यह वाला जुमका है इसका shade जो है वो rose gold है and मुझे यह जुमका बहुत ज्यादा पसंद है and अब हम लग करेंगे ज्यादू yes मैं हो गई हूँ full तयार उन्होंने कुछ इसी तरह के का hairstyle रखा हुआ था I know मेरे बाल स्ट्रेट नहीं है so sorry and नीचे से curls बहुत नहीं है मतलब उन्होंने heat देके यह सब किया है but मेरे पास नहीं था अभी present time में तो इसलिल मैंने वैसा कुछ नहीं किया है and मैंने eye shadow से ही इस type की बिंदी अपलाई कर ली है so यह ही था आज का video I hope you all like this video if you like this video then please give a big thumbs up to this video if you like me and my content then please subscribe to my youtube channel and अगर आप मुझे कुछ भी self करना चाहते है then comment below stay tuned stay safe and bye bye